पूर्बोतर राज्यों की एहम भूमिका है पूर्बोतर के लिए एक इसका संकल पलिया है यहाँ विकास की टूरिजम की इतनी संभावना है नौर्थ इसकी इन संभावना उपर अब काम हो रहा है पूर्बोतर अब भारत के विकास का गेटवे बन रहा है ब्रह्मपुत्र और बराक नदी पर विक्सित किये गए राष्ट्रीय जलमार्ग तो एवं सोला है इस परिकल्पना की महवबून कणी है ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षणी तठपर बसे गुवाहाटी के पास पांडू में एक मल्टी मोडल टर्विनल का निर्वान किया गया है पूर्वोतर भारत में जहाजों की मरमत एवं रखरखाव के लिए कोई आधुनिक सुविधा नहीं है जहाजों को मरमत के लिए कोलकता ले जाना पड़ता है जो काफी खर्चीला है इस कमी को दूर करने के लिए गोवहाठी के निकट पांडू में जहाजों के मरमत के लिए एक ड्राई डॉक की स्थापना की जा रही है अब इस पूरे क्षेत्र में जहाज मरमत का काम भी होने लगेगा जो आर्थिक बचत के साथी साथ रोजगार का भी सुरेजिन करेगा माननिय प्रधानमंत्री ने आज इस जहाज मरमत स्थल का शिला न्यास किया इस परियोजना की कुल लागत 208 करोड रुपए है साथी पांडू टर्मिनल में एक एलिवेटेड रोड का निर्मान किया जाना है इसके निर्मान में 180 करोड की लागत आएगी इस एलिवेटेड रोड के बंजाने से पी-म गती शक्ती के अंदरगत पांडू मल्टी मोडल टर्मिनल और पांडू जिस सिंदेर बाद माल भुलाई समभव होगा और आवजाही को गती मिलेगी माननिय प्रधान मंत्री ने आज इस एलिवेटेड रोड का शिलान न्यास किया भारत में कई जलमार्गों के विकास होने से प्रशिक्षत पेशेवरों की आवश्यक्ता होने लगी है इसकी पूर्ती करने के लिए IWAI द्वारा असम एवं त्रिपुरा सरकार के साथ मिलकर स्किल डिवेलप्मेंट संथान में ट्रेनिंग सेंटर खोली गए है गुवाहाटी में स्थापित किये गए स्किल डिवेलप्मेंट इंस्टिट्यूट में खास तोर पर पूर्बोत्तर के चात्रों को प्रशिक्षित किया जाएगा जो ना सिर्फ इस सेक्टर की आवश्यक्ता को पूरा करेगा अभी तु उनके लिए रोजगार भी सुनिश्चित करेगा माननिय प्रधान मंत्री ने आज गुवाहाटी में बने मैरिटाइम स्किल डिवेलप्मेंट इंस्टिटूट का उधगाटन किया राश्ट्रिय जलमार्ग दो में स्थित धुबरी, जोगी घोपा, तेजपुर, सिलगाट, निमाती और डिवरुगड में फ्लोटिंग टर्मिनल बनाए गए हैं माजुली दूइप में आबजाही के लिए रो-रो और रो-पैक्स की सुविधा शुरू की गई है इसके अलावा बोगी बील में एक स्थाई कॉंक्रीट टर्मिनल की स्थापना की जा रही है जो हर मौसम में माल ढुलाई और यात्री परिवहन को सुनिश्चित करेगा इसी तरह राष्ट्रिय जलमार्ग सोला पर बांगलादेश सीमा से लगे करीम गंज को ट्रांस शिप्मेंट हब के रूप में विक्सित किया जा रहा है पूर्वोत्र के सभी राज्य इस परिकल्पना की महत्वपूर्ण करी है इसी के आधार पर प्रधान मंत्री जी ने भारत बांगलादेश प्रोटकॉल रूट के विकास की अवधारना की है जो राष्ट्रिय जलमार्ग दो और सोलह के माध्यम से संपूर्ण पूर्वोतर राज्यों को देश के प्रमुक बंदरगाहूं और बड़ी शहरों से जोडने में सभल रही है यात्रा पर आधारित ये लगु फिल्म प्राचीन काल से ही भारत की नदियां न केवल जीवन का अनंत सरोत रही हैं बलके विश्वसनिय नौचालन मार्ग भी साबित हुई है माननीय प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मूदी के नितरित्व में भारत सरकार इन राष्ट्रिय धरोहरों का पुनह निर्मान करने और इने पुनर जीवित करने के लिए प्रतिवद्ध है और देश का अंतरदेशिय जलमार्ग परिवहन क्षेत्र तेजी से प्रगती कर रहा है भारत की नदियों में आधुनिक क्रूश चले व्यापार भी हो तूरिजम भी हो इस दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं इस लक्षे को साकार करने के लिए 106 नए राष्ट्रिय जलमार्गों की शुरुवात की गई है जिससे आर्थिक खेत्र 25 गुना व्रिद्धी करेगा और देश में परियटन से जुड़े स्थानिय व्यापारियों को रोजगार मिलेगा विकास की इस महत्वा कांची यात्रा में गंगा विलास रिवर क्रूज एक एहम अध्याय है विश्व का सबसे लंबा और अत्याधुनिक लग्जरी रिवर क्रूज उत्तर प्रदेश, बिहार, जार खंड, पश्चिम बंगाल और असम को मित्र देश बांगला देश से जोडते हुए 51 दिनों में 3200 किलो मीटर की दूरी तय करेगा गंगा विलास रिवर क्रूज यात्रियों को गंगा, भागी रथी, हुगली, मेघना, जमुना और ब्रमपुत्र नदी पर बसे 40 प्रतिष्ठित स्थलों की एको फ्रेंडली यात्रा पर ले जाएगा जहां उन्हें पूर्व की 27 नदियों के प्राकृतिक वास की एक भी जलक मिलेगी माननीय प्रधान मंत्री से हरी जंडी मिलने के बाद गंगा विलास रिवर क्रूज की एतिहासिक यात्रा की शुरुवात होगी वारानसी के पवित्र घाटों से जहां से ये गंगा नदी पर उत्तर प्रदेश के किलों, संग्रहालेओं और मंदिरों से होता हुआ गाजीपूर, बकसर, बिहार पहुँचेगा जहां यात्री पटना साहिब गुरुद द्वारा के दर्शन और जार खंड के मनुरम द्रिश्य का लुत्फ उठा पाएंगे फरक्का में हुगली नदी पर अनोखे गामों और डाक बंगलों के मनमोहक नजारे और ध्वनिया क्रूज का स्वागत करेंगे जो जल्द ही कोलकाता के एतिहासिक महानगर की चहल पहल और लजीज मिठाईयों की दुनिया में प्रवेश करेगा और फिर धाराओं पर बहता हुआ विश्व के सबसे बड़े मैंग्रोव जंगल सुन्दर बन पहुँच जाएगा जहां यात्री मेगना नदी डेल्टा की लहरों पर बूनो बीबी की कहानियों से अवगत होंगे काजी रंगा के घने जंगल गुवाहाटी में स्थित सबसे प्राचीन शक्ती पीठों में से एक कामाख्या मंदिर निचले और उपरी असम को जोडने वाली महत्वपून रेल कम सडक धमनी बोगी बिल पुल का वास्तुशिल्प चमतकार और माजुली की सांस्कृतिक शामें इस यादगार यात्रा का अंतिम पड़ाव हैं जहां विश्व का परिचय पूर्व की विशेश तोर पर और पाक विधाउं से होता है तो आईये और हमारे साथ मिलकर भारत की पावन नदियों के सम्रिध्ध और अंचुए इतिहास का जश्न मनाईये क्योंकि एक भारत श्रेष्ठ भारत के समग्र राष्ट्रिय संकल्प के तहद पूरा देश मना रहा है संस्कृति का एक अद्धरिमोहदय हरी जन्डी दिखा कर गंगा विलास को उसके गंदविक्यों रवाना कर रहे हैं आप सब की तालियां बहुत हल्की हैं काशी वासियो माननी प्रधानमंत्री मोहदय आपसे जुड़े हुए हैं हरी जंडी दिखा रहे हैं और M.V. गंगा विलास अब दिबरुगड की ओर रवाना हो रहा है प्रधानमंत्री मोहदय आपसे जुड़े हैं